तो फ्रेंड्स आज को वीडियो है उसको है कॉंक्रीट पंप के उपर ठीक है आज हम कॉंक्रीट पंप के बारे में कुछ पढ़ेंगे ठीक है तो चलिए वेल्कम फ्रेंड, माई यूटुर्ब चैनल टेकने कल अल आ करें तो चली श्टाट करते हैं आज का वीडियो तो चली श्टाट करते हैं आपने टॉपिक हम आज का हमर्ण जो टॉपिक था यह रहा है concrete pump ठीक है इसके बारे में हम शुरू करते हैं पढ़ना ठीक है यह क्या होता है concrete pump used for transferring liquid concrete transferring liquid concrete by pumping ठीक है pumping यह तुरू क्या करेगा यह concrete को lift करता है ठीक है यह mainly three type का होता है तो इसका जो first type है वो है concrete pump attached to truck और longer unit on on semi trailer या फीसे हम भूआ सकते है boom concrete pump ठीक है इसे इस नाम से भी जाना जाता ठीक है इसका properties क्या क्या है देखे लिए एक बार remote controlled articulating robotic arm ठीक है यह थोड़ा क्या होता है यह थोड़ा remote controlling वाला system होता है इसमे used for larger construction ठीक है large construction में इसको use करते हैं capable of pumping high volume ठीक हाई volume होता है इसका pumping करने का दगभ़ा किता होता है 140 ठीक है 140 meter cubic per hour यह होता है इसका ठीक है मैं उसका diagram दिखा जता हूँ एक बार आप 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 देख का diagram देख लीजिए ठीक है यह कुछ ऐसा होता है इसमें यहां से जो concrete होता है यहां बरते इसमें इसके through जहां पर हमको concrete का जरुवत रहता है वहां पर यह concrete हम क्या करते हैं concrete को हम lift करा सकते हैं इसके through ठीक है तो ऐसा रहता है यह यह next देखते हैं next क्या है हमारा mounted on truck और placed on trailer इसको और क्या बोलते हैं इससे एक और नाम से जाना जाता है क्या है बोलते हैं इससे बोलते हैं line pump और फिर ट्रेलर mounted pump जाहातर इसे trailer mounted pump की नाम से जानते हैं ठीक है इसके properties देखिए पैक के बेवल आफ pumping lower volume ठीक है इसका जो मतलब pumping volume वो ठीक होता है ठीक है used for small concrete volume placing application like swimming pool sidewalk swimming pool sidewalk single family home concrete slab ठीक है यहाँ पर जादार इसका यूज़ करते हैं यहाँ हमें कम volume की जरोज होदी concrete की ठीक है it require steel और flexible concrete placing first to be manually attached to the outlet of the machine ठीक है इसमें क्या होता है used and flexible concrete placing ठीक है इसका require होता है ठीक है इसका figure देख लिए थोड़ा सा वो clear हो जाएगा यह कुछ steps से होता है देख लिए आप दीक है ठीक है ऐसा होता है तो लिए next देखते हैं जो इसका तो थड़ भॉंप है थड़ क्या है हमारा skid mounted and drill mounted concrete pump ठीक है uncommon pump ठीक है uncommon pump है जादार इसका हम use नहीं करते हैं ठीक है only used for specialized job site ठीक है जहाँ पर कुछ special काम होता है चलता है कुछ बहुत बड़ा project होता है ठीक है इसकी example देखिए क्या mines and tunnels जहाँ पर हम easily इस pump को use नहीं करते हैं तो वहाँ पर हम इस pump का use करते हैं ठीक है ज़्यादा कुछ नहीं ये pump में ये मतलब mainly 3 type के pump होते हैं जो आपको याद रखने हैं ठीक है और और बहुत सब pump होते हैं लेकिन उनका ज़्यादा तर use नहीं करते हैं इन्हीं तीन pump से कहम ज़्यादा तर use करते हैं ठीक है तो उमीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो अगर अच्छा लगा होते वीडियो को जरूर लाइक करें और शेयर करें पजू होगा होते हैं झाल याल यूल याल याल झाल झाल